फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त मनोज। दोस्तों स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Manoj video mixing point. तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए PREMIERE PRO का ट्यूटोरियल लेके आया हूं, जिनमें कि हम देखेंगे इनके बिन विंडोज, जैसे कि अपने EDIUS में बिन विंडोज होता है, उसमें भी होता है बिन विंडोज। दोनों ही सॉफ्टवेयर अच्छा है, EDIUS भी अच्छा है अपने लेवल के लिए और PREMIERE PRO भी अच्छा है। तो मैं आप लोगों को ये इसमें यही बताऊंगा कि कोई किसी भी पैनल को जो है सिर्फ एक बटन दबाने से बड़ा कर सकते हो, उसको देख सकते हो फ्रेम वगैरह। तो चलो देखते हैं। तो ये PREMIERE PRO है अपना, यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है। जैसे कि पहले मैंने आपको बता दिया था, ये इफेक्ट पैनल है, ये प्रोजेक्ट पैनल है और ये कंट्रोल पैनल है, इफेक्ट कंट्रोलर। ये प्रोजेक्ट पैनल पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से न्यू बिन बना लेंगे, ठीक है। इस बिन का नाम अपने को दे देना है बी सी जी डाल देता हूँ, यानी कि बॉय गर्ल कपल। इस पर डबल क्लिक मारेंगे तो ये खुल जाएगा। एक ये फुटेज ले लिया और एक ये फुटेज ले लिया, ये दो फुटेज है मेरे पास। तो आप यहाँ पे देखने वाली चीज़ें हैं, इन्हीं चीज़ों के बारे में आपको आज बताऊँगा, ठीक है। तो ये अपने दो फुटेज हो गया। अब यहाँ से हम चेक करेंगे, चाहे जो भी करना है आप कर सकते हैं, इस पर कोई बड़ी बात नहीं है। अब यहाँ से भी आप जो है बिन का नया, जैसे कि हम राइट क्लिक करके बिन बनाए ना, तो यहाँ पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर भी क्लिक मारोगे तो भी ये बिन बन जाएगा, इसकी अभी ज़रूरत नहीं है। फिर इसका डुप्लीकेट भी कर सकते हैं, जैसे क्लिक मारोगे तो डुप्लीकेट कॉपी आ गया, कॉपी आ गया, ये वाली, ये वाला बिन जो है कॉपी हो गया। मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ। मेरे दो, मेरे पास दो फुटेज आ गया, ठीक है। तो आप यहाँ से ये वाला जो तीर का आइकन है, यहाँ से पीछे भी कर सकते हो और ये अपना पास इस, इस फोल्डर के अंदर में दो फुटेज चला गया। मैं आप लोगों को इसको डिलीट कर देता हूँ। अब ये तीर जो है छोटा सा, इस तीर पे क्लिक करोगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये आपको दो फुटेज दिख जाएगा। अभी हमारे पास कोई भी सीक्वेंस नहीं है जिसके वजह से हम टाइमलाइन पे कोई भी वीडियो नहीं रख सकते, तो भी मैं बताऊंगा। तो इसका मेन मकसद मेरा बताने का आज का ये है कि इस विंडो जो है, जो हमारा अभी प्रोजेक्ट विंडोज है, इसको बड़ा हम कैसे करेंगे। जो ई एस सी का जो बटन होता है कीबोर्ड में, लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर में कोने पे ई एस सी, उसके बगल में ना एस बना हुआ रहता है, एस का बटन बना हुआ रहता है। उसको मुझे नहीं पता है क्या क्या नाम से बोलते हैं, लेकिन टेल्टा की भी बोलते हैं उसको, टेल्टा की या डेल्टा की, सॉरी टेल्टा की बोलते हैं। जैसे कि मैं तो हमेशा टेल्टा की ही बोलता हूँ, बाकी मुझे नहीं मालूम इस की का नाम क्या है। जो ई एस सी के बटन, ई एस सी का जो बटन होता है कीबोर्ड में, उसके नीचे होता है। जैसे इस पर दबाओगे ना उस बटन को, मैंने प्रेस किया तो ये बड़ा हो गया। तो यहाँ पे बड़ा होने के बाद अपने को इसका क्लिप का ड्यूरेशन पता चल जाता है, ये ग्यारह सेकंड का, ये चार सेकंड का है, और कौन सा फॉर्मेट में है, कितने बीट पे। इसके ऑडियो बीट रेट सोलह बीट रेट है, लिखा ना सिक्सटीन।
Forty eight hundred H eight और सिक्सटीन बिट, तो ये है। और इसका भी सेम ही है चार हज़ार पर, इसका जो है नहीं दिखा, कंप्रेस दिखा रहा है, मैंने कंप्रेस कर दी थी बहुत पहले ये क्लिप को। और जैसे कि ये आपने बता दिया, फिर से इस पर क्लिक करोगे ई एस सी के बटन के नीचे जो डेल्टा की होता है उस पर, तो फिर से ये छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही इफेक्ट पैनल है, इस पर भी क्लिक मारोगे तो आपको पता चल जाएंगे। प्रोजेक्ट विंडोज इफेक्ट पैनल, किसी भी पैनल पे जो है आप बड़ा क्लिक मारोगे, ये डेल्टा की को दबाओगे तो बड़ा हो जाएगा, किसी भी पे भी। अभी बड़ा हो गया, छोटा हो गया, ये सोर्स पे भी क्लिक करोगे बड़ा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं प्रोजेक्ट पे, तो इस पर राइट क्लिक करके न्यू सीक्वेंस क्लिप भी बना सकते हैं आप। तो यहाँ पे हमारा सीक्वेंस बन गया, ये मेरा क्लिप है, ठीक है। तो हमारा सीक्वेंस बन गया है। सीक्वेंस को यहाँ से आप डुप्लीकेट भी कर सकते हो, मतलब सब कुछ कर सकते हो जो अपने EDIUS में करते हैं ना, वो सब चीज़ हम इसके अंदर में कर सकते हैं। कुछ भी जो भी चेंजेस वगैरह करनी है, रिप्लेस फुटेजेस, ये जैसे कि अपना ये है, ये वाला मेरे को पसंद नहीं है सीक्वेंस, ठीक है। मान लीजिए कुछ और भी, तो डिलीट कर दिया इस सीक्वेंस को। जो मेरा डेमो वीडियो है इसको भी मैं करता हूँ डिलीट। ये मेरा डेमो वीडियो है, तो इस पर जो है, इस पर भी राइट क्लिक करके सीक्वेंस हम बना सकते हैं। ये वाले पे, सॉरी, इस पर भी हम सीक्वेंस बना सकते हैं। ये न्यू सीक्वेंस क्लिप है ना, इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम बना सकते हैं, ठीक है। ये हमारा सीक्वेंस बन गया, ये रहा हमारा सीक्वेंस डेमो वीडियो के नाम से। और एक चीज़ और हम कर सकते हैं, फिर से मान लीजिए कि एक प्रोजेक्ट बनाया, इसका नाम हमने डाल दिया प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट, ये सीक्वेंस पकड़ के इसमें छोड़ दिया, तो इस फोल्डर के अंदर में सीक्वेंस आ गया, ठीक है। अब यहाँ से जो है ये स्लाइडर जो है एडजस्टिंग का थंबनेल पे हम बस दिखाएगा, तो अपने को बड़ा कर लीजिए, ठीक है। तो ये हमारा इसके अंदर में आ गया प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट जो है हमारा, इस पर मैं फाइनल फाइनल लिख देता हूँ ताकि मेरे को पता रहे फाइनल। तो फाइनल में हमारा सीक्वेंस आ गया, हमारा ये सीक्वेंस आ गया। अब मान लीजिए कि इसको भी क्लोज कर देता हूँ। ये मेरा वीडियो है, ये वीडियो जो है ना बी सी जी वाला फोल्डर में डाल देता हूँ। अब मैं यहाँ पे एक और फोल्डर बनाता हूँ, या बिन बिन बोलो, जो भी बोलो बोलो, इसका मैं नाम डाल देता हूँ वी एफ एक्स, यानी कि विजुअल इफेक्ट्स। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। फिर से जो है अपने को डी ड्राइव में जाएंगे, जहाँ पर भी आपका डाटा वगैरह पड़ा हुआ रहेगा तो वहाँ से आप जो है लाइट इफेक्ट वगैरह ला करके, जैसे कि मान लीजिए मैं कुछ लाइट इफेक्ट ले आता हूँ, इंपोर्ट करा लिया।
ठीक है। तो मैंने इसको तो, तो ये क्लिप है मेरा छोटा है, ये क्लिप को सेलेक्ट करेंगे, इसलिए हमारा छोटा है तो इफेक्ट पैनल में जाएंगे, ठीक है, और इसको जो है स्केल कर देंगे, स्केल हमारा पूरा हो गया, ठीक है। अब जो है इसके अंदर में ओपेसिटी वगैरह की जो है ये सारे चीज़ें नॉर्मल है, जो भी करने हैं आप कर सकते हो। यहाँ से स्क्रीन मोड कर दीजिए, तो आपको इस, इस पे जो है आपको इफेक्ट अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर यही खासियत है। जैसे कि हम EDIUS के अंदर में कोई भी चीज़ें हम अप्लाई करते हैं तो इफेक्ट पैनल में से ड्रैग एंड ड्रॉप करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे ऐसे नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सी चीज़ है, कोई भी क्लिप पे लाइए जी, मान लीजिए मैं प्रोजेक्ट में गया और मैंने ये क्लिप यूज किया, फिर से दूसरे वाले क्लिप लाया, ये वाली जो लाइट इफेक्ट्स का है ये दूसरे वाला क्लिप लाया, इसके नीचे छोड़ दिया, ठीक है। दूसरा वाला भी लाया, दूसरा वाला भी अपना छोटा है, ठीक है। ये मेरा, मेरा जो क्लिप है ये डीवीडी के लिए था, तो कुछ भी नहीं करने हैं, इफेक्ट पैनल में जाने, सॉरी इफेक्ट कंट्रोलर में जाना है और यहाँ से स्केल जो है इसको थोड़ा सा बढ़ा, जितना आपको पसंद है उतना आप बढ़ा देना। और फिर से इफेक्ट कंट्रोलर में जाना और यहाँ पे लिखा है ओपेसिटी, ठीक है। ओपेसिटी पे जा कर के ओवर रिले करना, ओवर रिले कर दीजिए। इस पे सेलेक्ट करके एक खासियत भी है, जो अपने बटन का कीबोर्ड का बटन होता है ना, एरो की जिसको बोलते हैं ना, उससे तो मैं इसको ओवरले करता हूँ। ये, ये वाला जो स्लाइडर है, ये वाली जूम आउट इन और आउट करने के लिए, तो बड़ा छोटा करने के लिए, नॉर्मल भाषा में बात करें तो छोटा बड़ा करने के लिए होता है। जैसे कि टाइमलाइन को बड़ा करना है, देखने का है तो देख सकते हैं। और यहाँ से हम इसको क्लिप को देख भी सकते हैं। जब एडिटिंग करने लगते हैं ना, तब जा कर के ये अपने को छोटा बड़ा करने की ज़रूरत ज़रूरत पड़ता है। वैसे भी कर सकते हो। और ये अपना पेन टूल है, ये सॉरी टूल बार है, ये पेन टूल है। अब कुछ भी यहाँ से जैसे कि ये हम कर सकते हैं यहाँ से ऑडियो वगैरह, मतलब जो भी अपने को ये सब चीज़ें मैं अभी बाद में बताऊंगा, क्योंकि ये सब चीज़ें अभी बता दूंगा तो फिर जो है मुश्किल पड़ेगा बाद में समझने के लिए। तो ये सब चीज़ें मैं आपको लोगों को ये ओपेसिटी कम कर ज़्यादा करने के लिए मैं बाद में बताऊंगा, धीरे धीरे यानी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। यहाँ से भी जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं, जो भी करना है आप कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर जो है डेल्टा की दबाओगे ना, जो फिर से बता रहा हूँ, ये सी बटन के नीचे जो बटन होता है उसको डेल्टा की <laughs> डेल्टा की बोलते हैं, पता नहीं आप लोग क्या बोलते हैं, मुझे नहीं पता। उस की को बटन को दबाओगे तो बड़ा छोटा होगा, देखिए बड़ा हो गया, छोटा हो गया, बड़ा हो गया, छोटा हो गया, ठीक है। और ये हमारा जो है स्लाइडर, इससे हम क्लिप को छोटा बड़ा कर सकते हैं, यानी कि टाइमलाइन पे जो अपनी होती है उसको हम बड़ा या छोटा कर सकते हैं।
तो आपने यहाँ देखा ब्लेंडिंग ऑप्शन के यहाँ इसको इसको ज़्यादातर से ब्लेंडिंग ऑप्शन ही बोला जाता है। ये जो भी होता है फोटोशॉप, क्योंकि ये सब एडोब वाला इनका बहुत सारे प्रोग्रामिंग होता है, जिसमें कि media encoder, Adobe Photoshop, After Effect सब इन्हीं का होता है। तो यहाँ पे लाइटन भी कुछ भी आप इफेक्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हो विदाउट इफेक्ट पैनल में जाने से। यहाँ से भी हम कर सकते हैं, ये आपके इफेक्ट है, जो भी आपको डालना है वो डाल सकते हो, जैसे क्रोमा की वगैरह का, ये कलर की वगैरह, ये सब इसके अंदर में भी अवेलेबल है। अल्ट्रा की, ये सब, ये लूमा की, ये सब चीज़ इसके अंदर में अवेलेबल है। हालांकि इसके बारे में ज़्यादा लोग बताते नहीं हैं, जिसके वजह से ये सॉफ्टवेयर इतना पॉपुलर नहीं हुआ। लेकिन अगर आप राजस्थान हो गया, राजस्थान में जो मेन मेन जगह होते हैं वो लोग ये PREMIERE PRO यूज करते हैं। महाराष्ट्र में भी काफ़ी हद तक यूज होते हैं, अब तो दिल्ली में भी होने लग गया है काफ़ी, बहुत ज़्यादा लोग जो है अभी यूज करने लग गया है इन सॉफ्टवेयर को। तो यहाँ से नॉर्मल मैं स्क्रीन मोड कर देता हूँ, तो ये आप देख सकते हो कि स्क्रीन मोड है। और देखिए जो भी आप टूल लोगे ना, जैसे कि पेन टूल लिया था, पी का बटन दबाया, ठीक है, ये सिलेक्शन टूल है। जैसे फोटोशॉप में भी का बटन प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिकली सिलेक्शन टूल सेलेक्ट हो जाएगा। तो यह सारे चीज़ का जो है आपको यहाँ पे शॉर्टकट दे रखा है। बी से जो है रिपल एडिट टूल, ये सारे चीज़ यहाँ पे बी ब्लेड के लिए सी सी के बटन प्रेस करोगे तो हो जाएगा। तो मैंने आपको इंपोर्ट करने का तरीका बताया इस वीडियो में, और लाइट इफेक्ट कैसे यूज करते हैं वो बताया। और एक चीज़ और बताता हूँ इसी वीडियो के अंदर में, ठीक है। कटिंग करने के लिए ये जो ये ब्लेड जो बनी हुई है, ये जो है ना टूल, रेजर टूल, सी का बटन है इसका, तो सी का बटन कीबोर्ड से प्रेस करेंगे और वीडियो को जहाँ तक चाहिए अपने को कट कर सकते हैं। फिर से वी का बटन दबा दिया, इनकी जो सिलेक्शन टूल है इसको। अब इसी क्लिप को मैं कॉपी करता हूँ, सॉरी, मान लीजिए राइट क्लिक किया और यहाँ से कॉपी किया, ठीक है। और यहीं जा कर के दूसरे नंबर ट्रैक पे ये वाला, ये सारे के सारे ट्रैक बनी हुई है। जैसे हम ऑडियो ट्रैक वगैरह बंद करते हैं ना EDIUS के अंदर में, ये सेम ही तरीका यहाँ पर भी है, ठीक है। तो अभी हमने वीडियो ट्रैक नंबर टू सेलेक्ट किए हैं और इसको जो है यहाँ पे आकर के अगर हम पेस्ट मारते हैं तो ये पेस्ट हो गया। अब इसके ऊपर में जो है थोड़ा सा अपने कलर करेक्शन करना है तो कलर करेक्शन कर लेते हैं, लेकिन मैं आपको जो है नॉर्मली इसकी मोशन क्रिएट करना बता रहा हूँ। बहुत सारा कहते हैं लोग कि PREMIERE PRO के अंदर में मोशन नहीं होता है, बट ऐसे नहीं है यार, PREMIERE PRO के अंदर में भी मोशन होता है, ठीक है। तो यहाँ से ये सब चीज़ें मैं आपको बाद में बताऊँगा। तो सबसे ये अपने जो है पोजीशन जो है ये वाले आप यहाँ देख सकते हो कि ये पोजीशन है, अब ये ये पोजीशन है, ये स्केल है, हमने स्केल किया है, तो यहाँ से अपने को की फ्रेमिंग ऐड कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे जाने हैं इतना दूर में, और ये वाला क्लिप को सिलेक्ट करके यहाँ से स्केल को हंड्रेड परसेंट कर दीजिए, हो गया। अब ये एक चीज़ ज़रूरी बातें होती है, की फ्रेमिंग को जो है स्लो कैसे करेंगे। सेलेक्ट करना, राइट क्लिक करना और यहाँ से जो है ब्ले ये देखा बी ई जेड है ई आर ब्रेजर, इसको सेलेक्ट करना, की फ्रेमिंग ऐसे हो जाएगा। तो ये जो है ये यहाँ से तो फास्ट आएगा, ये देखिए फास्ट आते आते स्लो हो जाएगा, ये हो गया। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है यार, तो इतना लंबा कोई देखता नहीं है। तो मैं इस वीडियो में आपको चार पांच चीज़ें बताया हूँ, आप लोग प्रैक्टिस बार बार जो है सीखिए। इसका जो है PREMIERE PRO का लिंक भी मैंने दे रखा है, उनमें अंदर में सब चीज़ मिल जाएगा जो कि मैं आपको नहीं बताऊंगा। चार पांच ट्यूटोरियल पहले आप जाइए, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा सीखने के लिए, अच्छा काम है। ये PREMIERE PRO किस लिए फेमस है, ये शॉर्ट फिल्म वगैरह बनाने के लिए बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है ये, बहुत नहीं बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूला दोस्तों। और हाँ, इस वीडियो के अंदर में आपको एक लिंक मिलेगा जो मैंने प्रोजेक्ट EDIUS का डाली है, जो प्रोजेक्ट का नाम है आ गया आ गया। अगर ये प्रोजेक्ट आप लोगों को पसंद होगा तो मुझे ज़रूर कमेंट करना, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था उसी टाइप से मैं आप लोगों को दे दे दूंगा वो प्रोजेक्ट है, आप वहाँ से ईजिली डाउनलोड कर लेना।